अरविंद केजरिवाल जी अब मुक्य मंतरी बनना नहीं चाहते हैं. मुझे लगता है अरविंद जी अब ब्रदान मंतरी बनना चाहते हैं. पूरे विपख्य में ऐसा कोई नेता नहीं है, जिनकी पाईटी की दो राज्यों में सरकार गरी हो. अरविंद जी is only leader. अर्विंद केजरिवाल जी का जो अगला टार्गेट या निशाना है वो राष्टी राजनीती में नरेंद मोदी जी का विकल्ब बनना है अर्विंद जी के फैसले से ऐसा लगता है कि जैसे वो देश के अगले प्रधान मंतरी के उमीदवार है दिल्ली की नई मुख्य मंतरी आतीशी जी को मैं बदाई देता हूं उनके अच्छे भविश्च के लिए शुब कामना है अब ये उनका भाव है लेकिन अर्विंद केजरिवाल जी अब मुख्य मंतरी बनना नहीं चाहते हैं अर्विंद जी अब प्रधान मंतरी बनना चाहते हैं अर्विंद केजरिवाल जी एक अकेले नेता हैं एक ऐसे नेता हैं जिन्होंने अपने दम पर देश में दो-दो राज्यों में सरकार बनाई है तो मुझे लगता है कि अर्विंद केजरिवाल जी का जो अब अगला टार्गेट या निशाना है वो राष्ट्री राजनीती में नरेंद मोदी जी का विकल्ब बनना है अब देश की जनता फैसला करेगी लेकिन अर्विंद जी के फैसले से ऐसा लगता है कि जैसे वो देश के अगले प्रधानमंत्री के उमीद्वार है मुझे लगता अभी दोहजार उनतिस में फिर चौथी बार मोदी ही प्रधानमंत्री बनेंगे अर्विंद केजरिवाल ने आज कहा है कि मुझे अगर ब्रस्टा चाल करना होता तो मुझे इंकम टेक्स की नोकरी छोड़कर नहीं आता हमाँ करोड़ों पमा लेता ये जो आरोप उन पर लगे हैं और जो जेल इनके नेताओं को बेजा है ये प्रधानमंत्री की साज़ेश है नहीं प्रधानमंत्री किसी के खिलाफ कोई साज़ेश नहीं करते हैं को मुझे इस देश की न्याय पालिका पर पूरा भरोसा है कि वो केजरिवाल जी के प्रति पूरा न्याय करेगी सर वधानमंत्री अमेरिका दोरे पर हैं काफी लोगों में रिखा जा रहा है जो वहां इंडियन बसते हैं किस तरह से आप देखते हैं भारत को इससे कितना लाभ होगा देखे हमने इतिहास में सम्राठ सम्राठ चंद्रगुप्त का नाम सुना है सम्राठ विक्रमादित का नाम सुना है सम्राठ अशोक का नाम सुना है जिन्होंने भारत को गौरवानिवित करने का काम किया सम्राठ विक्रमादित सम्राठ चंद्रगुप्त सम्राठ अशोक यह सब महान राजा हुए है लेकिन जन करें मुदी है